नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं आप सबके सामने उपस्थित हूँ एक और भव्य मंदिर की कहानी लेकर। भारत के अन्य राज्यों की तरह gujarat भी कई भव्य मंदिरों का घर है। gujarat का हर कोना अपने आप में अनूठा है, अपने आप में अलग है। यहाँ भी भारत के अन्य राज्यों की तरह कई भव्य मंदिर है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं मोढेरा के प्रसिद्ध सूर्य मंदिर के बारे में। gujarat से, gujarat के पाटन नामक स्थान से 30 किलोमीटर दक्षिण दिशा में पुष्पावती नदी के किनारे बसा एक प्राचीन स्थल है मोढेरा। इसी मोढेरा नामक गांव में भगवान सूर्य देव का विश्व प्रसिद्ध सूर्य मंदिर है, जो gujarat की प्रमुख ऐतिहासिक व पर्यटक स्थलों के साथ ही gujarat की प्राचीन गौरव गाथा का भी प्रमाण है। मोढेरा सूर्य मंदिर का निर्माण सूर्यवंशी सोलंकी राजा भीमदेव प्रथम में करवाया गया था। शिल्पकला का अद्भुत उदाहरण प्रस्तुत करने वाले इस विश्व प्रसिद्ध मंदिर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि पूरे मंदिर के निर्माण में जुड़ाई के लिए कहीं भी चूने का उपयोग नहीं किया गया है। ईरानी शैली में निर्मित इस मंदिर को भीमदेव ने दो हिस्से में बनवाया था। पहला हिस्सा गर्भगृह का और दूसरा सभा मंडप का। इन स्तंभों पर विभिन्न देवी देवताओं के चित्रों के अलावा रामायण और महाभारत के प्रसंगों को बेहतरीन कारीगरी के साथ दिखाया गया है। इस मंदिर का निर्माण कुछ इस प्रकार किया गया था कि जिसमें सूर्योदय होने पर सूर्य की पहली किरण मंदिर के गर्भगृह को रोशन करे। सभा मंडप के आगे एक विशाल कुंड स्थित है, जिसे लोग सूर्य कुंड या राम कुंड के नाम से जानते हैं। इस सूर्य मंदिर को gujarat का खजुराहो के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस मंदिर की शिलाओं पर भी खजुराहो जैसे ही नक्शीदार अनेक शिल्पकलाएं मौजूद हैं। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार भगवान श्री राम ने लंका के राजा रावण के संहार के बाद अपने गुरु वशिष्ठ को एक ऐसा स्थान बताने के लिए कहा जहां पर जाकर वह अपनी आत्मा की शुद्धि कर सके और ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्ति पा सके। तब गुरु वशिष्ठ ने श्री राम को धर्मारण्य जाने की सलाह दी थी। कहा जाता है भगवान राम ने ही धर्मारण्य में आकार एक नगर बसाया, जो आज मोढेरा के नाम से जाना जाता है, जहां श्री राम ने एक यज्ञ भी किया था। वर्तमान में यही वह स्थान है जहां यह सूर्य मंदिर स्थापित है। यहाँ पूजा अर्चना नहीं होती, क्योंकि मंदिर अलाउद्दीन खिलजी द्वारा खंडित कर दिया गया था। इसके साथ ही भगवान सूर्यदेव की स्वयं प्रतिमा तथा गर्भगृह के खजाने को भी इस मुस्लिम शासक ने लूट लिया था। चारों दिशाओं से प्रवेश के लिए अलंकृत तोरण बने हुए हैं।